जय माता दी। नवरात्रि के पांचवें दिन माता स्कंद माता की पूजा की जाती है। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे माँ स्कंद माता की पूजा विधि, बीज मंत्र, स्तुति, प्रार्थना और आरती के बारे में। माँ स्कंद माता का प्रिय रंग और प्रिय भोग कौन सा है? सबसे पहले हम बात करते हैं स्वरूप की। माँ स्कंद माता की चार भुजाएं हैं। इनकी गोद में भगवान स्कंद बाल रूप में विराज, विराजमान रहते हैं। दाहिनी तरफ की भुजा में कमल का पुष्प धारण किया हुआ है। बाईं तरफ की ऊपरी भुजा वर मुद्रा में अर्थात अपने भक्तों से सदा आशीर्वाद देते रहते हैं। माता का वाहन शेर है। सकंद माता कमल के आसन पर विराजमान होती है। इनकी पूजा करने से भक्तों को अलौकिक शक्ति प्राप्त होती है। सकंद माता की पूजा करते समय भगवान स्कंद अर्थात कार्तिकेय की भी पूजा की जाती है। इसकी पूजा के बिना स्कंद माता की पूजा अधूरी मानी जाती है। माँ का पांचवा रूप शुभ्र अर्थात सफ़ेद है और माँ का प्रिय रंग भी सफ़ेद है। देवी की पूजा करने से असंभव से असंभव कार्य भी पूरा हो जाता। बुरी शक्तियों का नाश होता है और बुरी नज़र से मुक्ति भी मिलती है। सकंद माता की पूजा के लिए सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करने चाहिए। अगर संभव हो तो आज के दिन सफ़ेद वस्त्र धारण कर पूजा करनी चाहिए, नहीं तो आप हल्के रंग के वस्त्रों का भी प्रयोग कर सकते हैं। हर दिन की भांति हाथ में कमल पुष्प या जल लेकर व्रत का प्रण लिया जाता है। माँ स्कंद माता को गंगा जल के छींटे दिए जाते हैं और फिर उनका श्रृंगार किया जाता है। धूप दीप जलाया जाता है और भगवान स्कंद की पूजा की जाती है। सफ़ेद रंग के फूल चढ़ाए जाते हैं। माँ का प्रिय भोग केला होता है। माँ स्कंद माता का बीज मंत्र है ओम देवी स्कंद माताए नमः। आज के दिन किसी छोटे बच्चे को ज़रूरत का सामान देना चाहिए, क्योंकि माता की गोद में भगवान स्कंद बाल रूप में विराजमान हैं। स्कंद माता की आरती भी पढ़ सकते हैं। स्कंद माता से प्रार्थना करें कि वो अपनी और आपके बच्चों की रक्षा करें। जिन्हें संतान सुख नहीं है उन्हें भी स्कंद माता की पूजा करनी चाहिए। ये थी स्कंद माता की पूजा विधि और बीज मंत्र।
सकंद माता की पूजा के साथ साथ भगवान कार्तिकेय अर्थात गणेश की पूजा का भी विधान है। भगवान गणेश भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। निसंतान दंपति को सकंद माता की पूजा अर्चना करनी चाहिए। इस दिन बच्चों को ज़रूरत का सामान वितरित करें। अपने बच्चों की कामयाबी के लिए नवरात्रि के पांचवें दिन माता सकंद माता की पूजा व आरती करें।